दोस्तो आज की इस वड़ों में हम देखेंगे कि जीमेल अकाउंट को पर्मनटली डिलीट कैसे किया जाता है कई बार ऐसा होता है कि हम हमारे फोन में कई सारे जीमेल अकाउंट बना देते हैं लेकिन उनका कोई भी यूज नहीं होता है यूजलेस अकाउंट हम बनाके रख देते हैं लेकिन हमें ये पता नहीं होता है कि इन्हें पर्मनंटली डिलिट कैसे किया जाए तो आज की इस उड़े में आपको बताऊंगा जीमेल अकाउंट जो की आपकी यूज का नहीं है उसे कैसे पर्मनंटली डिलिट किया जाता है जीमेल अकाउंट को पर्मनंटली डिलिट करने के लिए आपको जाना होगा अपने फोन के सेटिंग में setting option पर click करेंगे और यहाँ पर आपको देखना होगा google का option यहाँ पर आपको यह देखी यह है google का option इसके उपर click करना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे तो आपके सामने आपके जो भी email account से login किया हुआ है आपने device में वो email account यहाँ पर आ जाएंगे जैसी कि मेरे यहाँ पर जो है दो account से और यह जो account है यह आपको यहाँ पर डिख जाएंगे तो यह जो account है इन में से एक account को मुझे delete करना है तो यह account सबसे उपर यहाँ पर मैंने login करके रखा है तो यह आ गया है इस account को मुझे delete करना है इसे delete करने के लिए नीचे option मिलेगा manage your google account इसके उपर click करेंगे यहाँ click करने के बाद आपको यहाँ पर data and personalization यह option मिलेगा इसके उपर click करेंगे यहाँ click करने के बाद थोड़ा सा हम नीचे जाएंगे यहाँ पर आपको option मिलेगा download, delete and make a plan for your data इसके उपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर option मिलता है delete google services या तो फिर delete your account तो हमें account delete करना है तो इसलिए हम यहाँ पर click करेंगे delete your account यहाँ पर click करने के बाद यह अब वो load हो रहा है यहाँ पर आपको password दालना होगा जो भी आपका email का password है वो यहाँ पर आपको डालना होगा तो मैं यहाँ पर password fill कर देता हूँ मैंने यहाँ पर password जो है enter कर दिया है password enter करने के बाद आपके सामने यह नया page खुल जाता है और यहाँ पर आपको कुछ जो है page पे कुछ options मिलेंगे आप चाहे तो इने पढ़ सकते हो यहाँ पर नीचे आपको जाना है और यहाँ पर clearly आपको दिखाई देगा कि अगर आप यह email account डिलिट करोगे तो आपकी consequence services जो है वो permanently डिलिट हो जाएगी इसमें Gmail, YouTube, calendar, contacts, Google Play की apps और contents यह सब डिलिट हो जाएगा यहाँ पर आपको tick mark करना है यहाँ पर दो जो है यह box दिये है यहाँ पर tick mark करना है और आपका यहाँ पर delete account option है यहाँ पर आपको click करना है जैसी आप delete account पर click करोगे आपकी email जो है वो permanently delete हो जाएगी मुझे फिलाल यह account डिलिट नहीं करना है तो मैं इसे cancel कर देता हूँ तो दोस्तो इस तरह से आप जो है अपने Gmail account को permanently delete कर सकते हो अपने phone से जो कि आपके काम का नहीं है उस account को आप permanently delete कर सकते हो तो दोस्तो उम्मिद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजे मिलते हैं दोस्तो आगले बार नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए आपना ख्याल रखिए बाई बाई